स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। तबरेज शहर, जिसका कभी-कभी समाचारों में उल्लेख होता है, स्थित है A Iran, B Belarus, C Israel, D Kuwait. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए ईरान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। तबरेज शहर ईरान के पूर्वी अजरबैजान प्रांत की राजधानी है। यह एक आधुनिक औद्योगिकीकृत ईरानी शहर है जिसमें 2500 वर्ष पुरानी सभ्यता के चिन्ह मिलते हैं। तबरेज को इस्लामिक सम्मेलन संगठन द्वारा वर्ष 2018 के लिए city of Islamic world tourism के रूप में नामित किया गया था। अजीचे, लिकवानचे, मैदानचे और सुफियानचे जैसी नदियां इस क्षेत्र से होकर बहती हैं, अतः विकल्प ए सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। श्रीलंकाई गृह युद्ध के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत श्रीलंकाई समझौते उन्नीस सौ सत्तासी ने प्रांतीय परिषद प्रणाली की स्थापना और सत्ता के हस्तांतरण द्वारा एक राजनीतिक समाधान का प्रस्ताव रखा। दो, Liberation Tigers of Tamil Eelam के प्रभाव से जाफना प्रायद्वीप को मुक्त करने के लिए भारतीय शांति सेना द्वारा ऑपरेशन टाइगर चलाया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। श्रीलंकाई गृह युद्ध जाफना प्रायद्वीप Liberation Tigers of Tamil Eelam का एक प्रमुख गढ़ रहा है। यह श्रीलंका के उत्तरी छोर पर स्थित है। भौगोलिक दृष्टि से यह उत्तर और पूर्व में हिंद महासागर एवं पश्चिम में पाक जलडमरू मध्य तक सीमित है। आपसी संबंधों को बेहतर बनाने के लिए वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में भारत और श्रीलंका के बीच भारत श्रीलंका समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इसने प्रांतीय परिषद प्रणाली की स्थापना और श्रीलंका के नौ प्रांतों के लिए सत्ता के हस्तांतरण द्वारा श्रीलंका के संघर्ष का एक राजनीतिक समाधान प्रस्तावित किया। अतः कथन एक सही है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी के अंत में Liberation Tigers of Tamil Eelam से जाफना प्रायद्वीप पर नियंत्रण पाने के लिए भारतीय शांति सेना द्वारा ऑपरेशन पवन चलाया गया था। अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, हिमालयी देवदार के पेड़ वनाग्नि के प्रति संवेदनशील होते हैं। कथन दो, हिमालयी देवदार के पेड़ों में राल नहरें होती हैं जो वनाग्नि के प्रति उन्हें अत्यधिक संवेदनशील बनाती हैं। उपर्युक्त कथनों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ए कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या करता है। बी कथन एक और कथन दो दोनों सही है तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या नहीं करता है। सी कथन एक सही है किंतु कथन दो गलत है। डी कथन एक गलत है किंतु कथन दो सही है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वनाग्नि, हिमालयी देवदार, नीलगिरी और सागौन के पेड़ वनाग्नि के प्रति संवेदनशील होते हैं, अतः कथन एक सही है। कुछ पौधों, झाड़ियों और पेड़ों में तेल या राल होते हैं जो दहन को बढ़ावा देते हैं, जिससे वे ऐसे तेल रहित पौधों की तुलना में अधिक आसानी से, जल्दी या तीव्रता से जलते हैं।
उदाहरण के लिए हिमालयी देवदार के पेड़ों में राल नहरें होती हैं, जो वनाग्नि के प्रति उन्हें अत्यधिक संवेदनशील बनाती हैं, अतः कथन दो सही है। देशी पौधे अधिक अग्नि प्रतिरोधी होते हैं, उदाहरण के लिए नीलगिरी के वनों में शोला। अत्यंत सर्दियों और उच्च गर्मी के तापमान के तनाव से निपटने के लिए उन्होंने स्वयं को कई लाखों वर्षों में अनुकूलन किया है। अतः विकल्प ए सही है क्योंकि कथन एक और कथन दो दोनों सही है तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न है, चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसने शहरी स्थानीय निकायों को संविधान के न्यायसंगत प्रावधानों के दायरे में ला दिया है। दो, इसने भारत के संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी जिसमें नगरपालिकाओं के दायरे में उनतीस कार्यात्मक वस्तुएं शामिल हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे। चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे ने शहरी स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया। इसने उन्हें संविधान के न्यायसंगत प्रावधानों के दायरे में ला दिया, अतः कथन एक सही है। इस अधिनियम में भारत के संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी, जिसमें अठारह कार्यात्मक वस्तुएं शामिल हैं, जिन्हें नगरपालिकाओं के दायरे में रखा जाना है, अतः कथन दो सही नहीं है। इस अधिनियम ने भारत के संविधान में भाग नौ जोड़ा, जिसमें अनुच्छेद दो सौ तिरालीस पी से दो सौ तिरालीस जेड जी तक प्रावधान शामिल थे। अगला प्रश्न है, Carbon Capture, यूटिलाइजेशन और स्टोरेज तकनीक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एक, सीसीयूएस में विद्युत संयंत्रों और औद्योगिक प्रक्रियाओं जैसे स्रोतों द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को कैप्चर करना शामिल है। दो, कैप्चर की गई सीओ टू को भूवैज्ञानिक संरचनाओं में भूमिगत रूप से संग्रहित किया जा सकता है या विभिन्न औद्योगिक प्रक्रियाओं में उपयोग किया जा सकता है। तीन, सीसीयूएस को उपस्थित विद्युत और औद्योगिक संयंत्रों में पुनः संयोजित नहीं किया जा सकता है। नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक, डी एक दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक और दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Carbon Capture, यूटिलाइजेशन और स्टोरेज। सीसीयूएस में सीओ टू का संग्रहण शामिल है। आमतौर पर विद्युत संयंत्रों या औद्योगिक प्रक्रियाओं जैसे बड़े बिंदु स्रोतों से जो ईंधन के रूप में जीवाश्म ईंधन या बायोमास का उपयोग करते हैं, अतः कथन एक सही है। कैप्चर की गई सीओ टू को गहरी भूवैज्ञानिक संरचनाओं जैसे कि समाप्त हो चुके तेल और गैस भंडार या लवणीय जलभृतों में संग्रहित किया जा सकता है, अतः कथन दो सही है। सीसीयूएस को उपस्थित विद्युत और औद्योगिक संयंत्रों में पुनः संयोजित किया जा सकता है। इससे उनका संचालन जारी रखा जा सके। यह कठिन क्षेत्रों, विशेष रूप से सीमेंट, स्टील या रसायन जैसे भारी उद्योगों में उत्सर्जन से समाधान हो सकता है, अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, डेरिवेटिव वित्तीय अनुबंध है जो अंतर्निहित परिसंपत्ति, परिसंपत्तियों के समूह या बेंचमार्क से अपना मूल्य प्राप्त करते हैं। दो, वायदा और विकल्प शेयर बाजार में डेरिवेटिव उत्पादों के उदाहरण हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है?
ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। व्युत्पन्न उत्पाद यह डेरिवेटिव वित्तीय अनुबंध है जो दो या दो से अधिक पार्टियों के बीच निर्धारित होते हैं। साथ ही अंतर्निहित परिसंपत्ति, परिसंपत्तियों के समूह या बेंचमार्क से अपना मूल्य प्राप्त करते हैं। अतः कथन एक सही है। डेरिवेटिव की कीमतें अंतर्निहित परिसंपत्ति में उतार चढ़ाव से उत्पन्न होती हैं। वायदा और विकल्प शेयर बाजार में व्युत्पन्न उत्पाद है क्योंकि वे शेयर या कमोडिटी जैसे अंतर्निहित परिसंपत्ति से अपना मूल्य प्राप्त करते हैं। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन एवं शहद मिशन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। दो, इसे राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड के माध्यम से कार्यान्वित किया जा रहा है। तीन, यह विशेष रूप से मधुमक्खी पालन और मधुमक्खी पालन उत्पादों के बाद के प्रबंधन पर केंद्रित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल तीन, डी एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन एवं शहद मिशन एनबीएचएम एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इसे कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया था। अतः कथन एक सही नहीं है। मीठी क्रांति के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एनबीएचएम को राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड के माध्यम से कार्यान्वित किया जा रहा है। अतः कथन दो सही है। एनबीएचएम में निम्नलिखित उपयोजनाएं या तीन लघु मिशन है। मिनी मिशन एक, वैज्ञानिक मधुमक्खी पालन के बारे में जागरूकता उत्पन्न करना। मिनी मिशन दो, मधुमक्खी पालन और मधुमक्खी पालन उत्पादों का प्रबंधन, जिसमें संग्रह, प्रसंस्करण, भंडारण, विपणन, मूल्यवर्धन आदि शामिल है। मिनी मिशन तीन, मधुमक्खी पालन में अनुसंधान और प्रौद्योगिकी का सृजन करना। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, चाबहार बंदरगाह से जुड़े लाभों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह पाकिस्तान को दरकिनार करके अफगानिस्तान और मध्य एशिया के लिए एक वैकल्पिक मार्ग प्रदान करता है। दो, यह प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे का भाग है जो स्वेज नहर मार्ग का विकल्प प्रदान करता है। तीन, इससे खाड़ी क्षेत्र में भारत की उपस्थिति सशक्त होगी। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। चाबहार बंदरगाह यह भारत के संचार एवं संपर्क योजनाओं के लिए महत्वपूर्ण है। यह पाकिस्तान को दरकिनार करके अफगानिस्तान और मध्य एशिया के लिए वैकल्पिक मार्ग प्रदान करता है, जिससे मध्य एशिया के साथ बेहतर व्यापार की अनुमति मिलती है। अतः कथन एक सही है। चाबहार बंदरगाह प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे का भाग है, जो स्वेज नहर मार्ग का विकल्प प्रदान करता है। अतः कथन दो सही है। भारत अपने चाबहार बंदरगाह के माध्यम से फारस की खाड़ी में चीन की गतिविधियों पर नजर रखने में सक्षम होगा। यह चीन द्वारा विकसित किए जा रहे पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह से लगभग 200 किलोमीटर दूर है।
इससे खाड़ी क्षेत्र में भारत की उपस्थिति सशक्त होगी, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, Climate Action Tracker के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक जी सेवन समर्थित वैज्ञानिक परियोजना है जो सरकारी जलवायु कार्रवाई पर नजर रखती है और इसे विश्व स्तर पर सहमत पेरिस समझौते के लक्ष्य के विरुद्ध मापती है। दो, यह क्लाइमेट एनालिटिक्स और विश्व मौसम विज्ञान संगठन के सहयोग से स्वतंत्र विश्लेषण प्रदान करता है। तीन, यह M A G I C C जलवायु मॉडल का उपयोग करके 21वीं सदी के दौरान संभावित तापमान वृद्धि का निर्धारण करता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Climate action tracker. Climate action tracker एक स्वतंत्र वैज्ञानिक परियोजना है जो सरकारी जलवायु कार्रवाई पर नजर रखती है और इसे विश्व स्तर पर सहमत पेरिस समझौते के लक्ष्य के विरुद्ध मापती है। इसका उद्देश्य वार्मिंग को दो डिग्री सेल्सियस से नीचे रखना तथा वार्मिंग को एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने के प्रयासों को आगे बढ़ाना है। अतः कथन एक सही नहीं है। यह दो संगठनों क्लाइमेट एनालिटिक्स और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट के सहयोग से स्वतंत्र विश्लेषण प्रदान करता है। अतः कथन दो सही नहीं है। यह M A G I C C जलवायु मॉडल का उपयोग करके 21वीं सदी के दौरान संभावित तापमान वृद्धि का निर्धारण करते हुए वैश्विक स्तर पर देश की कार्रवाई को भी एकत्रित करता है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Pre-eclampsia एक प्रकार का उच्च रक्तचाप है जो कुछ महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान होता है। दो, उपचार न किए जाने पर यह समय से पहले जन्म और यहाँ तक कि भ्रूण की मृत्यु का कारण बन सकता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Pre-eclampsia. Pre-eclampsia एक प्रकार का उच्च रक्तचाप है जो कुछ महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान होता है। अतः कथन एक सही है। यह स्थिति गर्भावस्था के बीसवें सप्ताह के बाद हो सकती है। यदि Pre-eclampsia का उपचार नहीं किया जाता है तो यह गंभीर समस्याएं जैसे समय से पहले जन्म और यहाँ तक कि भ्रूण की मृत्यु का कारण बन सकता है। अतः कथन दो सही है। Pre-eclampsia बच्चे के जन्म के बाद विकसित हो सकता है। इस स्थिति को प्रसवोत्तर Pre-eclampsia कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सामरिक परमाणु हथियार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सामरिक परमाणु हथियार आमतौर पर कम दूरी के हथियारों को संदर्भित करते हैं। दो, इन्हें केवल भूमि से प्रक्षेपित मिसाइलों से ही लॉन्च किया जा सकता है। तीन, टीएनडब्ल्यू हथियार नियंत्रण समझौते में शामिल परमाणु हथियारों की सबसे विनियमित श्रेणी है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल एक, डी एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सामरिक परमाणु हथियार। सामरिक गैर रणनीतिक परमाणु हथियार आमतौर पर कम दूरी के हथियारों को संदर्भित करते हैं। अतः कथन एक सही है। टीएनडब्ल्यू अपने छोटे आकार, चुराए जाने की आशंका और कथित उपयोगिता के कारण रणनीतिक हथियारों से अधिक खतरनाक होते हैं। इन्हें भूमि से प्रक्षेपित मिसाइलों और हवा एवं समुद्र से प्रक्षेपित मिसाइलों से लॉन्च किया जा सकता है। अतः कथन दो सही नहीं है।
टीएनडब्ल्यू हथियार नियंत्रण समझौतों में शामिल परमाणु हथियारों की सबसे कम विनियमित श्रेणी है, अतः कथन तीन सही नहीं है। वे केवल वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में जॉर्ज बुश और मिखाइल गोर्बाचेव द्वारा की गई एक तरफा समानांतर घोषणाओं द्वारा बनाए गए अनौपचारिक शासन के अधीन है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित में से कौन सा wikileaks का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ए, एक सहयोगी ऑनलाइन विश्वकोश जो उपयोगकर्ताओं को लेख संपादित करने की अनुमति देता है। बी, वर्गीकृत सेंसर की गई या अन्य प्रतिबंधित जानकारी प्रकाशित करने के लिए समर्पित एक वेबसाइट। सी, साइबर अपराधियों की खबरें और जानकारी साझा करने के लिए एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। डी, दुर्लभ और पुरानी वस्तुओं की नीलामी के लिए एक ई कॉमर्स मंच। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।